हेलो फ्रेंट्स सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और उसके बाद दबाईए इस बेल आइकन को और पाईए हमारे चैनल से जोड़े लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स आज हम आपको इस वीडियो में डाइस यानि की पासा से संबंदित रीजिनिंग के जो कोशन होते हैं कि किस पासे के अपोजित में कौन सांक होगा उससे संबंदित कोशन बताएंगे तो आप इसे अच्छे से ध्यान से देखिया और अच्छे से पढ़ लिजेगा तो आपके जो भी जाम होते हैं ससी के हुए यूपीपी के हुए और भी हर पुलिस के हुए सबके बेस अब उससे यह रीजिनिंग के लिए इंपॉर्टन है तो चलिए सुरू करते हैं तो यह मैंने एक डाइस बना दिया आप लोग के सामने तो आपको इहां दिखाई दे रहा होगा यह डाइस है आपको पताँ डाइस के सिक्स फेस होते हैं तो फेसली सीप में होते हैं तो त्रिक होता है कि जो जरी अपोजिट फेस होते हैं। उसके एड़ करने पर साथ आते हैं। जैसे यह मानक पासा मेने बना आए है, तो यह फ्ट यह वन है। यह फाइव है । मतलब यह यह पाप लिए, मतलब यह का बोज़िट जो होगा ? इनके चर्वाइड करेंगे तो साथ आएगा। मतलब य अगर जो 6 एड किया तो 7 आ तो 1 का पूजिट 6 हो गया 5 का पूजिट अगर जो 2 एड किया तो 5 का पूजिट 2 हो गया 4 का में 3 एड किया तो 7 आ गया यानि 3 का पूजिट 3 हो गया तो इस तरह से अगर जो मानक पासा पूछा है तो इसका पूजिट हम सिंपल दरीगेस निकाल सकते हैं यानि कि opposite faces होते हैं उनका जो adding होता है वो साथ होता है तो चलिए मानक पासा को छोड़ते हैं अगर जो question पूछता है मानक पासा दिया तो हम लिख देता है कि यह मानक पासा है तो इसके देखते हैं opposite faces को क्या हो सकते हैं तो हमको कुछ पता नहीं है तो यह dice है यहां 1 2 3 लिए यह तो एक चीज हमको यहां से पता चल जाता है इस dice को देखने से जो one है उसका जो opposite होगा वो three या two नहीं होगा थ्री या टू नहीं होगा क्योंकि थ्री या टू यहीं दे दिया है और इसके अपोजित में तो हो नहीं सकता और टू का जो अपोजित होगा वो वन और थ्री नहीं होगा यह तो आपको पता रहना चाहिए और थ्री का जो अपोजित है वो वन और टू नहीं होगा तो यह य सकता है और इसी तरह त्व और त्री का भी हो सकता है लेकिन हम यहाँ से जाए से प्ता से जाए रए को the साथ होते हैं तो उसे देखते हैं स्ट्राइब के कैसे हलोते हैं और रूबर बनुम्र इस बताऊंगा रूल सुरू करते हैं रूल नंबर 1 का क्वोश्चन आपके सामने हैं तो इसमें क्या हुआ दो पासे आपको दिखाई दे रहोंगे तो मैंने बताया था हर फासे के थ्री फेसे ही हमको दिखाई देते हैं तो क्या लिखा है वेन वन नंबर इस कामन बोथ दिवा डाइसे मतलब जो दो पासे हैं उनमें एक नंबर कामन हो तो उनके अपोजिट हम कैसे निगा लेगे तो उसका भी एक ट्रिक है मैं यहां 2 नहीं कामन है 4 नहीं कामन है 6 6 यहां भी है 6 यहां भी है तो हमें 6 यहां कामन मिलता है तो हम यहां 6 एक यहां लिख देते हैं एक यहां लिख देते हैं क्योंकि दोनों में है और यह कामन है तो इसको छोड़ देते हैं अब क्या करते हैं दोस्तों दोनों पासों को हम clockwise गुम आएंगे तो clockwise यहांसे अगर गुमाते हैं तो compl幹嘛 यह शिक्स आता पहले फिर फूर आएगा फीर two आएगा इसी तरह इस दिखे ग़ीं देखेगा clockwise गुमाएंगे तो हम देखते आँ पहले में देखते हैं पहले यह हमारा 6 के बाद क्या आया 4 आया फिर खुमाया फिर देखा फिर 2 आया इसी तरह इसमें 6 के बाद 5 आया 5 के बाद 3 आया तो अब एक चीज अब यहां पर पता चल जाती है यह जो 4 है यह 5 के अपोजिट होगा यह 2 है वो 3 के अपोजिट होगा तो यहां से हमें एक सीच पता चल गई, 4 होगा, वो 5 के अपोजिट होगा, और 2 होगा, वो 3 के अपोजिट होगा, अब हमें यह देखना है, इस 6 के अपोजिट क्या होगा, तो अब हमें यह 4 रंग के हां पता चल गए, 6 पता ही है, जो बस्ता है वो 6 का अपोजिट होगा, ब दो पास से दिए हैं और एक अंग कामन हो तो आप आसानी से निकाल सकते हैं कि क्या उनके अफोजेट होगा चलिए रूल नंबर दो पे आते हैं तो rule number 2 में क्या है when two number each common both are dice मतब dice दिए हैं उसमें 2 number common हो तो कैसे करते हैं तो इसमें हमको देखा है तो six six common है four four common है और five one नहीं five common है तो यहां पर दो number को common मिलने हैं तो एक चीज़ हम को यहां पर जान लेते हैं जब दो number common होते हैं ठीक है मतलब six common है six है four four common है तो जो बचता है वह एक दूसरे के opposite होते हैं तो यहां पर हमाई five opposite होगा one के ठीक है और अब क्या बच रहा है अब बच रहा है six four यह या तो two के opposite होंगे या तो three के opposite होगे तो कोचा ना आएका जब तो उसमें option के इसाब से अगर जो हम यहां तक पहुंच जाते हैं तो महासारी से guess कर लेंगे कौन किस्त के opposite होगा तो इस तरह से rule number two हम solve कर सकते हैं तो चलिए और देखते है next क्या होता है तब आप बात करते हैं open dices की मतलब जो dice है तो कागच कापना है माल लिजिए उसपर यहां फएसु को हम open कर देते हैं ठीक है उसको खोलते है तो दो टाइप से खुलते हैं पहला थो यह तरह से हम खोल सकते हैं तो इस तरह से जो यह खुला होगा डाइस है इनमें से कौन सा डाइस open किया गया ठीक है तो यह question type है open dice तो चलिए शुरू करते हैं तो इस type के question में क्या होता है इस condition में अगर जो open dice दिया है इस type का तो जो alternate number होते हैं जो alternate होते हैं वो एक दुस्रे के opposite होते हैं तो alternate की बात करें तो यहां से हमारा जो 3 होगा वो 1 का अपोजिट होगा और इसी तरह जो 5 होगा वो हमारा 4 का अपोजिट होगा अब बसता क्या है 6 बसता है 2 बसता है तो 6 जो होगा वो भी 2 का अपोजिट होगा तो इस तरह से हमको एक चीज पता सिल जाती है यहां पर कि 3 जो होगा वो 1 का अ और 5 जो होगा, 4 का अपोजीट होगा, और 6 हमारा जो बस्ता है, वह वहगा 2 का अपोजीट, तो हमें अपोजीट ये पता से लिगरी जैसे हैं, ये चाहिए पता है, तो हम ये अराम से बिख Нीजेमें, आप देखते हैं, ये पहला जो विकल्प हैं, इसमें क्या दिया 312 हमें यहां पता 31 का आपोजिट है इसमें 3 यहां साइड में दिया आपोजिट नहीं है तो यह गलत दूसरे में देखते हैं 54154 का आपोजिट है यहां साइड में दिया गलत यहां 2662 का आपोजिट है तो यह भी गलत अब यहां देखते हैं 14 इसमें नहीं इस तरह से हमारा जो यह सही हो जाता है तो इस तरह से आप उपन डाइस के लिए अगर दूसरे टाइप में लेखते हैं यह उपन डाइस करते हैं तो इस टाइप का भी ओपन डाइस हमारा खुलता है मतलब डाइस कोल पर इस टाइप का भी हमारा बनता है तो आफ चलिए इसको देखने के किस टाइप की इसमें भी डाइस को ओपन किया गया है और यहां पर कुछ नंबर दिएगा है यहां पर नोट कर लेते हैं पहले सॉल्व करने से पहले बस आपकी प्रैक्टिप्स अगर जो अची हो जाती है तो आप आशानी से question सबमें इस टाइब को कोईशन कम- stress attack कम say- job कर लेते हैं तो आपको exam में जусов हो कि आप पर देखते । को पेजान जाएंगे कि कौन किसका opposite होगा तो आपके पास exam में time कम होता है तो इसलिए आपको practice ही आपका जो साथ होता है जामें आपके काम आता है तो चली देखते हैं कौन सा इसमें सही होगा तो 3 6 का पॉजिट है तो यहाँ पे 3 6 दे दिया साइड में तो ब्लिट यह गलद हो जाता है यहाँ पर रेखते हैं यहां पर सामने दी गरत हो गया और 4 यहां से हमारा सही हो जाता तो दोस्तों यह था के रिजनिंग के कोश्चन आपने देखा कितने सिंबल तरीके से यह सौल हो जाते हैं और ज्यादे दिकत नहीं हुआ और मैंने बता दिया कौन किसके होजिट है अगर जो कोई भी कोश्चन आता तो यहां से आप सौल कर रहेते हैं तो देखते रहें एक्जाम कोई टिप कि एका थैंक्स फॉर ओसिंग मिलते हैं नेक्स फूर्टियू में बाबाइब